Welcome to edujosh. edujosh में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग 29 और 30 सितंबर के Current Affairs देखेंगे। आज 30 सितंबर है और 29 तारीख की वीडियो आपको नहीं मिली थी, तो दोनों वीडियो को यहाँ पर दोनों ही दिन के जो क्वेश्चंस हैं वो यहाँ पर हम लोग देखेंगे। इस वीडियो के लास्ट में आपसे एक सवाल भी पूछा जाएगा, उस सवाल का आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में लिखना है, जो कि चिंगारी प्रश्न होता है। अगर आप चैनल पर अब तक नहीं जुड़े हमारे चैनल से तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर करें। देखिए, शुरू करेंगे हमारे डेली मोटिवेशनल कोट से। हासिल होगी मंजिल भी, तू तैयारी करके तो देख, आग लगेगी फिर सीने में, तू चिंगारी बन के तो देख। तो चिंगारी जीत की ये Current Affairs है और इस Current Affairs को आप डेली ज़रूर देखें। पिछले कई महीनों से इसको लगातार जो हम उपलब्ध करा रहे हैं। और अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ फाइल लेना चाहते हैं तो पीडीएफ फाइल हमारे एंड्रॉयड एप्लीकेशन पर अवेलेबल है, जिसको एक लाख से भी ज़्यादा लोगों ने इंस्टॉल किया है। edujosh के नाम से ये पीडीएफ जो हमारा एप्लीकेशन है वो अवेलेबल है गूगल प्ले स्टोर पर, और उसका डायरेक्ट लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने दिया हुआ है। परसों जो क्वेश्चन हमने पूछा था चिंगारी प्रश्न, उसका आंसर देख लेते हैं। कल जो क्वेश्चन हमने उसका आंसर बताया था वो गलती से मनदीप सिंह बता दिया गया था, तो आंसर संदीप सिंह होगा। ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट आंसर होगा। भारतीय वायुसेना का नया उप प्रमुख जो है वो संदीप सिंह को बनाया गया है। अब जो हमने उसके बाद कल जो आपसे सवाल चिंगारी प्रश्न का पूछा था 28 तारीख को, उसमें हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने कैटली मछली को जो है राजकीय मछली घोषित किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा सिक्किम। ठीक है, अब बढ़ते हैं आज के और कल के यानी 29 और 30 तारीख के Current Affairs की तरफ। हर वर्ष विश्व हृदय दिवस कब मनाया जाता है? तो हर वर्ष विश्व हृदय दिवस जो है वो किस दिन मनाया जाता है, ये आपसे सवाल पूछा गया है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 29 सितंबर को मनाया जाता है। इसकी थीम बहुत इंपॉर्टेंट है, यूज हार्ट टू कनेक्ट। ये इसकी थीम है वर्ल्ड हार्ट डे 2021 की, ये याद रखिएगा। इस दिवस को मनाने के उद्देश्य जो है वो हृदय संबंधी समस्या से बचने के लिए विभिन्न उपायों पर जागरूकता फैलाना है। विश्व हृदय दिवस मनाने की शुरुआत साल 2000 में की गई थी। हर वर्ष विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 अप्रैल को मनाया जाता है, ये आपको Current Affairs रिवीजन में याद रखना है। और हर वर्ष विश्व एड्स दिवस 1 दिसंबर को मनाया जाता है। विश्व कैंसर दिवस 4 फरवरी को मनाया जाता है और विश्व टीबी दिवस 24 मार्च को मनाया जाता है। अगला सवाल है विश्व रेबीज दिवस जो है ये वर्ल्ड रेबीज डे ये कब मनाया जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 28 सितंबर को मनाया जाता है। यहाँ पर इसकी थीम याद रखिएगा, रेबीज फैक्ट नोट फियर। ठीक है, रेबीज फैक्ट्स नोट फियर 2021 की ये थीम है। 28 सितंबर को हर साल विश्व रेबीज दिवस मनाया जाता है। इस दिन की शुरुआत फ्रांस के प्रसिद्ध रासायनिक और सूक्ष्म जीव विज्ञानी लुई पाश्चर की पुण्यतिथि के अवसर पर मनाया जाता है। स्टैटिक जीके में याद रखना है, लुई पाश्चर ने रेबीज के टीके की टीके की खोज की थी। अगर पूछता है रेबीज के वैक्सीनेशन की जो खोज है वैक्सीन की, वो किसने की? लुई पाश्चर ने।
Current affairs रिवीजन में याद रखिएगा, हाल ही में गोवा भारत का पहला रेबीज मुक्त राज्य बना है। रेबीज एक जीवाणु विषाणु जनित रोग है और ये वायरस जो है वो अधिकांशतः रेबीज से पीड़ित जानवर जैसे कि कुत्ता, बिल्ली, बंदर आदि के लार में मौजूद होता है और जब ये काट लेता है मनुष्य को तो ये रेबीज बीमारी हो जाती है। आंकड़ों के अनुसार मनुष्यों के लगभग 99% मामलों में रेबीज का कारण कुत्ते का काटना है। अगला सवाल है, हाल ही में किस राज्य के जुडिमा राइस वाइन को जीआई टैग दिया गया है? इंपॉर्टेंट सवाल है, इसका आंसर हो जाएगा असम। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। हाल ही में असम राज्य के जुदिमा राइस वाइन को जीआई टैग प्राप्त हुआ है। यह शराब असम की दिमासा जनजाति के द्वारा घरों में बनी चावल से बनाया जाता है। घरों में बनी चावल की शराब जुडिमा जीआई टैग हासिल करने वाली पूर्वोत्तर में पहली पारंपरिक शराब बन चुकी है। Current affairs रिवीजन में याद रखिएगा, हाल ही में असम के तेजपुर लीची और कार्बी आंगलोंग अदरक को जीआई टैग प्राप्त हुआ है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जीआई टैग से एक से दो सवाल आपको देखने को मिलेगा। तो 2021 में जितने जीआई टैग मिले उसको याद रखिएगा, 2020 वाले भी याद रखिएगा। हाल ही में राजस्थान के सोजत मेहंदी को जीआई टैग प्राप्त हुआ, यहाँ पर हम आपको सब रिवाइज करा रहे हैं 2021 वाले। और मणिपुर के हाथी मिर्च और तामेंगलोंग संतरे यानी ऑरेंज को जीआई टैग दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जापान के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो जापान के नए प्रधानमंत्री बने हैं Fumio Kishida. Option A Fumio Kishida Japan के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं। जापान के पूर्व विदेश मंत्री थे ये फूमियो किशिदा, इन्होंने सत्तारूढ़ पार्टी के नेता के पद का चुनाव जीत लिया और फूमियो किशिदा जापान के नए प्रधानमंत्री होंगे। किशिदा पार्टी के वर्तमान नेता एवं प्रधानमंत्री योशिहिदे सुगा का स्थान लेंगे। ठीक है, ये जो किशिदा है ये फूमियो किशिदा किसका स्थान लेंगे? योशिहिदे योशिहिदे सुगा का स्थान लेंगे, जिन्होंने जो है वो इस्तीफा दिया था। स्टैटिक जीके में याद रखिए, जापान की संसद का नाम क्या है? डायट है। और भारत और जापान की सेना संयुक्त सैन्य अभ्यास धर्म गार्जियन करता है। Current affairs रिवीजन में याद रखिएगा, हाल ही में जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे का जन सेवा के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्यों के लिए भारत ने पद्म विभूषण से उनको सम्मानित किया था। और हाल ही में जापान की राजधानी टोक्यो में बत्तीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक आयोजित किया गया। भारत टोक्यो ओलंपिक में सात पदक के साथ अड़तालीसवें स्थान पर रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला खेल मध्यस्थता केंद्र का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? ये भारत का पहला खेल मध्यस्थता केंद्र है और इसका उद्घाटन किया गया है गुजरात में। तो ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर है, गुजरात। ठीक है, केंद्रीय कानून मंत्री किरण रिजिजू ने गुजरात में भारत के पहले sport arbitration centre of India का उद्घाटन किया है। एसएसीआई खेल क्षेत्र विवाद में निवारण और देश के खेल क्षेत्र का विस्तार करने के लिए एक स्वतंत्र निकाय के रूप में काम करेगा। स्टैटिक जीके में याद रखना है, गुजरात का अहमदाबाद शहर साबरमती नदी के किनारे स्थित है।
Current affairs रिवीजन में आपको याद रखना है, हाल ही में डॉक्टर नीमाबेन आचार्य गुजरात विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर गुजरात की चर्चा हुई है इसीलिए यहाँ पर गुजरात से संबंधित स्टैटिक जी के current affairs रिवीजन हम लोग यहाँ पर कर रहे हैं। वर्तमान में भारत के खेल एवं युवा मामलों के मंत्री जो हैं वो अनुराग ठाकुर हैं और यूनेस्को ने गुजरात के अहमदाबाद शहर को भारत के पहले वर्ल्ड हेरिटेज सिटी के रूप में मान्यता दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? ये कांग्रेस में कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष थे किस राज्य के जिन्होंने इस्तीफा दिया? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पंजाब के। अगला सवाल देखने से पहले यहाँ पर इसी सवाल का कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लीजिए। हाल ही में पंजाब कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। नवजोत सिंह सिद्धू ने कांग्रेस के वर्तमान अध्यक्ष सोनिया गांधी को अपना इस्तीफा दिया। कांग्रेस के बारे में आपको याद होना चाहिए कि इसकी स्थापना अठारह में बॉम्बे में हुई थी। कांग्रेस की स्थापना के समय वायसराय लॉर्ड डफरिन थे और कांग्रेस के पहले जो अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। ठीक है, डब्ल्यू सी बनर्जी के नाम से हम लोग जानते हैं, शॉर्ट में नाम याद रखिएगा डब्ल्यू सी बनर्जी। कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष थी एनी बेसेंट। कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष सरोजिनी नायडू। और हाल ही में पंजाब के नए चीफ मिनिस्टर कौन बने हैं? मुख्यमंत्री जो बने हैं चरणजीत सिंह चन्नी। ठीक है, Charanjit Singh Channi current affairs revision में याद रखिएगा पंजाब के नए मुख्यमंत्री हैं। अगला सवाल देखिए, केंद्र सरकार ने मिड डे मील स्कीम का नाम बदलकर क्या रखा है? जो मिड डे मील स्कीम यो यानी जो मिड डे मील योजना थी इसका नाम सरकार ने बदल दिया है, इसका नाम पीएम पोषण योजना कर दिया गया है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो गया। स्कूली बच्चों को भोजन उपलब्ध कराने का ये कार्यक्रम था national programme for mid day meal, जिसका नाम बदल दिया गया। मिड डे मील स्कीम अब पीएम पोषण योजना के नाम से जानी जाएगी। नाम बदलने के साथ इस स्कीम के दायरे में भी बदलाव किया गया है। नए नाम के साथ इस स्कीम के जरिए अब प्री प्राइमरी कक्षा में पढ़ने वाले या फिर बाल वाटिकाओं में पढ़ने वाले बच्चों को भी ताज़ा और गर्म भोजन मुहैया कराया जाएगा। अभी तक मिड डे मील स्कीम के तहत पहली से आठवीं तक के बच्चों को ये भोजन दिया जाता था। इंपॉर्टेंट फैक्ट में याद रखिएगा, मिड डे मील कार्यक्रम को एक केंद्रीय प्रायोजित योजना के रूप में 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को भारत में लागू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के साथ समुद्री सुरक्षा सहयोग को बढ़ावा देने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ओमान। यहाँ पर आपको याद रखना है, भारत और ओमान ने नौवहन सूचनाओं के आदान प्रदान और समुद्री सुरक्षा सहयोग को बढ़ावा देने के लिए ये समझौता किया है। नौसेना प्रमुख एडमिरल करमबीर सिंह और उनके ओमानी समकक्ष admiral Saif bin Nasir bin Mohsen Al Rahbi के बीच समझौते पर हस्ताक्षर हुए हैं। इस एमओयू के तहत दोनों देशों के बीच मर्चेंट शिपिंग ट्रैफिक की जानकारी का आदान प्रदान होगा। इंपॉर्टेंट फैक्ट में याद रखना है, भारतीय नौसेना और ओमान की रॉयल नेवी उन्नीस सौ तिरानवे से द्विवार्षिक समुद्री अभ्यास नसीम अल बहर का आयोजन कर रही है। ओमान की राजधानी कहाँ पर है? मस्कत, और इसकी जो मुद्रा है वो है ओमानी रियाल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकार ने सरकार ने नवाचारों का समर्थन करने के लिए कौन सा कार्यक्रम शुरू किया है? आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का Jan care, option number A. हाल ही में केंद्रीय राज्य मंत्री जो कि स्वतंत्र प्रभार के मंत्री हैं, विज्ञान और प्रौद्योगिकी की जो मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह, इन्होंने जन केयर शीर्षक से अमृत ग्रैंड चैलेंज प्रोग्राम जो है वो शुरू किया है और यह दिसंबर 31 2021 तक समाप्त हो जाएगा। इसे टेलीमेडिसिन, डिजिटल स्वास्थ्य, एम हेल्थ के साथ बिग डेटा, एआई, ब्लॉकचेन और अन्य तकनीकों में 75 स्टार्टअप नवाचारों की पहचान करने के लिए लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अखिल भारतीय प्रबंधन संघ ए I am ए, जिसको आईमा कहा जाता है, इसके नए अध्यक्ष कौन बने हैं? इसके नए अध्यक्ष बने हैं C K Ranganathan, option number B इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। हाल ही में all India management association AIMA का नया अध्यक्ष सी के रंगनाथन को बनाया गया है। सी के रंगनाथन हर्षपति सिंघानिया का स्थान लेंगे। आईमा की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी, जिसका मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। हाल ही में हुई महत्वपूर्ण नियुक्तियों को याद रखिएगा, इसको रिवाइज कर लेते हैं एक बार। हाल ही में गुरबीर पाल सिंह को, ठीक है, गुरबीर पाल सिंह को राष्ट्रीय कैडेट कोर यानी एनसीसी का चौंतीसवां महानिदेशक यानी डीजी बनाया गया है। सरदार इकबाल सिंह लालपुरा को राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग का नया अध्यक्ष बनाया गया है और विवेक राम चौधरी को वायुसेना का नया प्रमुख बनाया गया है, वी आर चौधरी को, ठीक है। इसके बाद देखिए अगला सवाल है, हाल ही में किसके द्वारा लैंडसेट 9 उपग्रह लॉन्च किया गया है? लैंडसेट 9 उपग्रह जो लॉन्च किया गया है ये नासा के द्वारा किया गया है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर याद रखिएगा नासा ने एक अर्थ ऑब्जर्वेशन या मॉनिटरिंग सैटेलाइट लॉन्च किया है, इसे लैंडसेट 9 के नाम से हम लोग जानेंगे। यह उपग्रह नासा और यूएस जियोलॉजिकल सर्वे का संयुक्त मिशन है। इस उपग्रह को नासा की new eye in the sky के रूप में जाना जाता है, जो जलवायु परिवर्तन का अध्ययन करने में मदद करेगा। इंपॉर्टेंट फैक्ट में याद रखिएगा, पहला लैंडसेट उपग्रह साल 1972 में लॉन्च किया गया था और नासा की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अंठावन में। यहाँ का हेडक्वार्टर कहाँ है? वाशिंगटन डीसी में है। एडमिनिस्ट्रेटर जो इसके हैं वो हैं बिल नेल्सन। और Current Affairs रिवीजन में याद रखिएगा, हाल ही में भारत ने ई ओ एस जीरो वन उपग्रह लॉन्च किया है। यह एक पृथ्वी अवलोकन उपग्रह है और कृषि, वानिकी तथा आपदा प्रबंधन अनुप्रयोगों में सहायता प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा अमूल शहद यानी अमूल हनी लॉन्च किया गया है? आंसर हो जाएगा इसका option number D, Narendra Singh Tomar ने लॉन्च किया है अमूल हनी यानी अमूल शहद। केंद्रीय कृषि मंत्री हैं ये नरेंद्र सिंह तोमर। इन्होंने Gujarat cooperative milk marketing federation limited का एक उत्पाद अमूल शहद लॉन्च किया है। केंद्रीय कृषि मंत्री ने किसानों की आय बढ़ाने में राष्ट्रीय मधुमक्खी पालन और शहद मिशन के महत्व पर जोर दिया।
इंपॉर्टेंट फैक्ट में याद रखिएगा, मधुमक्खी पालन के अध्ययन को एपीकल्चर या मोना पालन कहते हैं। Current affairs रिवीजन में आपको याद रखना है, खादी और ग्रामोद्योग आयोग, जिसको KVIC कहते हैं, इसने मधुमक्खियों का उपयोग करके हाथियों तथा मनुष्यों के बीच टकराव को रोकने के लिए रिहैब परियोजना की शुरुआत की है। KVIC MSME मंत्रालय के अंतर्गत आता है, ठीक है, MSME मंत्रालय के अंतर्गत आता है KVIC, जिसको हम लोग क्या कहेंगे, खादी और ग्रामोद्योग आयोग। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में किस देश के ऑलराउंडर मोइन अली ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? ये किस देश के खिलाड़ी हैं जिन्होंने संन्यास लिया? इंग्लैंड। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। मोइन अली इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं। हाल ही में उन्होंने जो है वो टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लेने का ऐलान किया है। चौंतीस साल के मोइन अली 12 जून 2014 को श्रीलंका के, के खिलाफ लॉर्ड्स के मैदान में अपने टेस्ट करियर की शुरुआत की थी। कब की थी? 2014 में। उन्होंने अपना आखिरी टेस्ट भारत के खिलाफ लंदन के द ओवल में 2 सितंबर 2021 को खेला। और Current Affairs रिवीजन में याद रखिएगा, हाल ही में श्रीलंका की तेज गेंदबाज लसित मलिंगा ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लिया है। और हाल ही में जिम्बाब्वे के विकेट कीपर बल्लेबाज ब्रेंडन टेलर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, द बैटल ऑफ रिजेंगला, इस पुस्तक को किसने लिखा है? ये जो पुस्तक आप देख रहे हैं द बैटल ऑफ रिजेंगला, इस पुस्तक को किसने लिखा है? कुलप्रीत यादव ने। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पर अगला सवाल है, my life in full work family and our future, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक का नाम है इंदिरा नूई, यानी option number A Indra Nooyi इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब बारी है आज के एक्स्ट्रा खुराक की। यहाँ पर पांच सवाल आपसे पूछे गए हैं। वीडियो को रोक करके आप जो है वो आंसर देने का प्रयास कीजिए और सारे क्वेश्चंस का आंसर आप मिलान करिए। भगत सिंह का जन्म कब हुआ था? भगत सिंह को किस मामले में फांसी दी गई थी? भगत सिंह को कब फांसी दी गई थी? Why I am an atheist इस पुस्तक को किसने लिखा? 2021 में शहीद आजम भगत सिंह की कौन सी जयंती मनाई गई है? एक एक करके आंसर देखते हैं। भगत सिंह का जन्म कब हुआ था? 28 सितंबर 1907 को हुआ था। और यहाँ पर भगत सिंह को किस मामले में फांसी दी गई थी? लाहौर साजिश के मामले में। इसके बाद सवाल है, भगत सिंह को कब फांसी दी गई थी? 23 मार्च 1931 को, 23 मार्च 1931 को। और why I am an atheist इस पुस्तक को किसने लिखा? ये लिखा भगत सिंह ने। ठीक है, किसने लिखा? भगत सिंह ने। और नेक्स्ट जो यहाँ पर क्वेश्चन है, 2021 में शहीद आजम भगत सिंह की कौन सी जयंती मनाई गई? 114वीं जयंती मनाई गई। कब? 28 सितंबर को।
नेक्स्ट यहाँ पर है चिंगारी प्रश्न। आज के चिंगारी प्रश्न का आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में लिखना है। सवाल पूछा गया है, हाल ही में किसे पीटीआई यानी प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? चार ऑप्शंस हैं, K N Shanta Kumar, Aveek Sarkar, V R Chaudhary, doctor K Ramacharyulu. तो जो भी करेक्ट आंसर है आप सभी को कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखना है। उम्मीद करते हैं आप सबको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिएगा। इस वीडियो पर हमने टारगेट किया है पाँच हज़ार लाइक का। उम्मीद है जल्द आप इसको पूरा करेंगे। Thank you so much आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।